नौ से वन आज हम dpda का प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। Design DPDA for language is equal to W C W R, इसका क्या मतलब होता है बताऊंगा तुम लोग को। Slash W belongs to A comma B closure and C is any tape symbol. What does this question mean? This question means that सबसे पहले मैं, मैं बताता हूँ डब्ल्यू सी डब्ल्यू आर का क्या मतलब होता है। पहले तो W is any combination of A and B, उसके बाद C, C is any tape symbol, फिर से बताऊंगा बाद में, उसका टेंशन मत लो। उसके बाद what is W R? W R is जो भी डब्ल्यू हम बनाएंगे, मतलब डब्ल्यू के अंदर जो भी एलिमेंट्स हम लेने वाले हैं, डब्ल्यू आर इज उन एलिमेंट्स का एग्जैक्ट रिवर्स। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि let's say for example as W हमने लिया बी ए ए, ठीक है, डब्ल्यू के बाद क्या है? सी, तो सी लिखा हमने, और उसके बाद डब्ल्यू रिवर्स, जो डब्ल्यू हमने लिया उसका रिवर्स, बी ए ए डब्ल्यू लिया हमने, W reverse would be A A B, simple as that. यही तो उसका मतलब है। ठीक है, अब हमें करना क्या है, देखो तुम लोग को पता है कि ये जो रीड हेड है वो हमेशा पहले एलिमेंट को पॉइंट आउट कर रहे करता रहता है, और ये जो एरो है वो हमेशा इस आर को पॉइंट आउट कर रहे, कर रहा होता है इस स्टैक के अंदर। हमें इस मैथ्स को कंसिडर करके एक ऐसा लॉजिक डालना है जिससे ये जो एरो है ये ऊपर जाके स्टैक में वापस आर के पास आ जाए। अब ये लॉजिक क्या डालेंगे ये मैं तुम लोग को बताता हूं। देखो, for each A push X, ये लॉजिक समझाऊंगा मैं तुम लोग को बाद में, उसका टेंशन मत लो। For each B push Y, ठीक है, ये जो दो लॉजिक्स है, ये लॉजिक्स हम इस W के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके, और ये जो दो लॉजिक्स है इसमें मैटर नहीं करता कि स्टैक में क्या है क्या नहीं है, कुछ भी मैटर नहीं करता। ठीक है, ये हो गया W के लिए हमने लॉजिक डिजाइन कर लिया, राइट। अब उसके बाद C आता है। Now when it comes to C, for each C, when it comes to C हमें कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करना है। और ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए क्योंकि जब हम C पे आते हैं या जब एरो C पे आएगा तब उसको समझेगा कि अभी W खत्म हो चुका है और अब आगे जो भी है वो W रिवर्स चालू हो रहा है। इसलिए C पे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। C पे बस हमें या उसको पता चलेगा कि अभी मैं बीच में पहुंच चुका हूं बेसिकली। ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे नोप, मतलब कुछ भी करने की जरूरत नहीं। तो बेसिकली अभी W का लॉजिक हो गया, C का लॉजिक हो गया, अब हम W रिवर्स का लॉजिक यूज करेंगे, अब आई मीन डिजाइन करेंगे। W रिवर्स का लॉजिक क्या है, देखो, for each A pop X. But यहाँ पे एक कंडीशन है एंड द कंडीशन इज कि स्टैक टॉप, स्टैक टॉप मतलब अभी फिलहाल स्टैक टॉप आर है, मतलब स्टैक पे सबसे ज्यादा टॉप पे कौन है, सबसे ज्यादा टॉप पे स्टैक पे आर है, तो इसलिए इसको हम स्टैक टॉप कहते हैं। तो यहाँ पे कंडीशन ये है कि the stack top should be X, ठीक है, और ये कंडीशन क्यों है ये तुम लोग को बाद में पता चलेगा। उसके बाद for each B pop Y, और यहाँ पे भी एक कंडीशन है and the condition is stack top should be Y. Okay, अब इसके ऊपर हम ये सारे के सारे कमांड्स डाल के देखते हैं, देखते हैं कि हमारा लॉजिक सही है कि नहीं। सबसे पहले बी आया, डब्ल्यू का बी, हाँ, तो अभी क्या है बी के लिए लॉजिक, पुश वाई, तो अभी वाई पुश करेंगे, तो अभी ये एरो इसको पॉइंट आउट नहीं करेगा, इसको पॉइंट आउट करेगा, और अभी बी का काम हो गया, अब एरो आगे बढ़ेगा, अब इसके ऊपर पॉइंट करेगा। फॉर ईच ए क्या है, for each A push X, तो पुश एक्स ये हो गया, अब एरो इसके ऊपर पॉइंट आउट करेगा, एरो इधर जाएगा। For each A push X ये हो गया, और ये अब सी आ गया, फॉर सी कुछ भी नहीं करना है, ओके, तो हो गया। अब सी के आगे डब्ल्यू रिवर्स चालू हो जाएगा, ए डब्ल्यू रिवर्स का A pop X and the stack top should be X, मतलब बेसिकली यही कंडीशन, तो इस एक्स को हम पॉप कर देंगे, ओके, ये इधर जाएगा, ये हो गया, और इसका जो कमांड था वो हो गया, राइट। नेक्स्ट अब एरो आगे जाएगा इस ए के ऊपर, ए का मतलब क्या है, अगेन पॉप एक्स, पॉप कर देंगे और एरो इधर। बी का क्या मतलब है, बी का मतलब है pop Y and stack top should be Y, मतलब बेसिकली ये खत्म, और हमारा एरो वापस आर के पास पहुंच जाएगा। मतलब हमारा जो एरो है वो हमारे लॉजिक की मदद से ही ऊपर जाकर वापस नीचे आर के पास आया, तो इसका मतलब हमारा लॉजिक सही है। अब ये तो हमने एक सही स्ट्रिंग लेकर इस लॉजिक को टेस्ट किया, अगर तुम एक गलत स्ट्रिंग लेकर भी इस लॉजिक को टेस्ट करोगे, जो कि मैं चाहता हूं कि तुम घर पे करो, क्योंकि जैसे कि तुम्हें पता है कि हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, ये होमवर्क है, तो अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हें तभी भी यही पता चलने वाला है कि जो स्ट्रिंग फिर तुमने लिया है वो गलत स्ट्रिंग है इस लॉजिक के हिसाब से। मतलब अगर तुमने गलत स्ट्रिंग लिया तो ये लॉजिक बताएगा कि भाई तुम्हारा स्ट्रिंग गलत है, क्योंकि फिर प्रोसेसिंग ही नहीं होने वाला। वो तुम्हें पता चलेगा कि कैसे तुम अटक जाओगे बीच में बेसिकली इस लॉजिक से के हिसाब से, और गलत स्ट्रिंग के हिसाब से जाओगे तो, या गलत स्ट्रिंग लोगे तो। बट अगर तुमने सही स्ट्रिंग लिया है तो ये लॉजिक तुम्हें हमेशा बताएगा, या फंक्शनिंग इतना ज़्यादा स्मूथ होगा जैसे कि अभी हुआ, कि तुम्हें at the end of the day यही पता चलेगा कि जो स्ट्रिंग तुमने लिया है वो सही है इसी लॉजिक के हिसाब से। तो अभी मैं ये रफ करके वापस इस डायग्राम को जैसे नॉर्मल था वैसे बना देता हूँ, और फिर हम हमारे कमांड्स लिखना चालू कर देंगे। अब ये वापस डायग्राम वैसे का वैसा बना दिया। अब हम हमारे कमांड्स देना चालू कर देते हैं। सबसे पहले state that is Q zero, कहाँ पे एरो ये पॉइंट कर रहा है, बी, ओके, और ये एरो कहाँ पे पॉइंट कर रहा है, आर।
अगर ये सिचुएशन है तो हमें क्या करना है, तो हमें पुश वाई करना है, राइट। तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे क्यू जीरो और वाई, और प्रीवियस स्टैक टॉप आर था। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, अब तुम्हें ये समझने की जरूरत है कि यहाँ पे बी है तो हमने ये कमांड दिया, बट ये तो डब्ल्यू सी डब्ल्यू आर है, मतलब यहाँ पे कुछ भी हो सकता था। हमने बी ए ए चूज किया तो यहाँ पे बी आया, हम ए बी बी भी चूज कर सकते थे, हम ए बी ए भी चूज कर सकते थे। तो अगर हमने वो चूज किया होता था तो यहाँ पे ए आता था, तो अगर यहाँ पे ए आता था तो उसका कमांड कहाँ पे लिखा है हमने, उसका तो कोई कमांड लिखा ही नहीं है हमने। तो बेसिकली दिस इज डायनेमिक, तुम्हें हर एक सिचुएशन का कमांड यहाँ पे लिखना है। तो तब क्या होता था, जब अगर यहाँ पे ए होता था तो, तो उसके लिए यहाँ पे देखो, अगर वहां पे ए होता था तो it would be like Q zero A और आर, और तब हम क्या कमांड देते थे, तब हम Q zero X for each A push X R, तभी भी प्रीवियस आर ही होता था, ये कमांड देते थे। और क्योंकि हमें अब डायनामिक करना है इसलिए इसको हम भूल जाते हैं और हमारा खुद का करना चालू कर देते हैं, क्योंकि अगर इसको कंसिडर करके हम करते गए तो इसके अकॉर्डिंग ही हम कमांड्स करते बैठेंगे, फिर वो डायनेमिक वाला पॉसिबल नहीं है कि सारे के सारे सिचुएशंस के कमांड हम लिखें। बट एग्जाम में तुम्हें तभी मार्क्स मिलेंगे जब तुम सारे के सारे सिचुएशंस के कमांड लिख, कमांड्स लिख पाओगे, ठीक है। तो बेसिकली ये फर्स्ट एलिमेंट के कमांड है, कमांड्स है, ठीक है। व्हाट अबाउट सेकंड एलिमेंट्स के कमांड? अब हम सेकंड एलिमेंट्स के कमांड यहाँ पे लिखते हैं। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, जो तुम्हारा सेकंड एलिमेंट है वो या तो ए हो सकता है या तो बी हो सकता है, राइट। अगर वो ए है तो ये सेकंड एलिमेंट है ना, सेकंड एलिमेंट अगर ए है तो फर्स्ट एलिमेंट जो है वो या तो एक्स हो सकता है या तो वाई हो सकता है। और अगर सेकंड एलिमेंट बी है तो फर्स्ट एलिमेंट या तो एक्स हो सकता है या तो वाई हो सकता है। मतलब अगर सपोज हम सेकंड एलिमेंट ए दे रहे हैं तो उसका जो पहला एलिमेंट है, मतलब सेकंड एलिमेंट ये है, राइट, मान लेते हैं, तो उसका जो पहला एलिमेंट है यानी कि ये, यहाँ पे या तो एक सिचुएशन है कि पहले हमने एक्स डाला था, एक्स पुश किया था, या तो दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि पहले हमने वाई पुश किया था, तो ये हो गया। और अगर दूसरा एलिमेंट बी है तो सेम सिनेरियोज हो सकते हैं कि पहले हमने एक्स पुश किया था, पहले हमने वाई पुश किया था, राइट। अब यहाँ पे मैं तुम लोग को एक हैक बताने वाला हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि तुम्हें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है। देखो, अगर तुमने फर्स्ट एलिमेंट का लॉजिक कमांड दोनों देखे तो इस कमांड का जो आखिरी एलिमेंट है और इस कमांड का जो आखिरी एलिमेंट है वो सेम है, और यहाँ पे भी सेम। यही हमारा हैक है। हर कमांड का जो आखिरी एलिमेंट है वो इधर के कमांड के आखिरी एलिमेंट से सेम होता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो हम क्या लिख रहे हैं। अगर ये है तो Q0, यहाँ पे आखिरी element same same, okay, Q0 आखिरी एलिमेंट सेम सेम, इसके बाद Q0 आखिरी एलिमेंट सेम सेम और Q0 आखिरी एलिमेंट सेम सेम, राइट। अब यहाँ पे देखो ये बाकी है। अब यहाँ पे हम बस ये लॉजिक यूज कर लेंगे, for each A push X, for each B push Y, for each A push X, for each A push X, for each B push Y, for each B push Y. खत्म, तुम्हारे चार रूल्स या चारों के चारों सिनेरियोज खत्म हो गए, राइट। अब ये जो छह कमांड्स हमने दिए हैं ये प्रीटी मच हमारे पूरे के पूरे स्टैक को हैंडल करने वाले हैं। अब हैंडल करते करते या बेसिकली ये एरो घूमते घूमते ऊपर एक समय ऐसा आने वाला है कि ये जो एरो है वो सी के पास पहुंचेगा। कभी तो हमारा एरो सी के पास पहुंचने वाला है ना यार। तो अगर वो सी के पास पहुंचा तो उसके लिए अब हम कमांड्स देंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ध्यान से देखो, Q0 अगर सी है तो यहाँ पे दो सिनेरियोज है। सिनेरियो नंबर वन, अगर हमारा ये जो लाइक इनपुट टेप है या हमारा जो W है वो अगर A के साथ एंड हो रहा है तो यहाँ का जो स्टैक टॉप होगा वो X होगा, राइट। और अगर हमारा W B के साथ एंड हो रहा है तो यहाँ का जो स्टैक टॉप होगा वो Y होगा, सिंपल एज that, okay. तो अगर ये X है या अगर ये Y है तो फर्क नहीं पड़ता, हमें कुछ करना ही नहीं है क्योंकि C जब आएगा तब, राइट। हमें बस नॉप ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो नॉप ऑपरेशन कैसे परफॉर्म करते हैं, देखो सबसे पहले तो यहाँ पे हम स्टेट चेंज करेंगे बेसिकली। और स्टेट क्यों चेंज करना है, जब हम देखो हम W से C पे ट्रांजिशन कर रहे हैं इसीलिए हम स्टेट चेंज करते हैं, दैट इज ऑलवेज सेफ, और करते ही है बेसिकली। अगर तुमने मेरे पीडीए के लेक्चर्स देखे होगे तो तुम्हें पता होगा कि मैं क्यों कह रहा हूँ, राइट। एंड नॉप, यहाँ पे एक्स लिख दो, यहाँ पे वाई लिख दो, इसका नॉप ऐसे ही परफॉर्म करता है, ठीक है। और हमारा जो वो आखिरी वाला वो जो लॉजिक था वो भी इधर अप्लाई करता है, सिंपल एज that, okay. तो फर्स्ट एलिमेंट के लिए, सेकेंड एलिमेंट के लिए फॉर सी, ओके। अब फॉर डब्ल्यू रिवर्स, अब इसके लिए हम कमांड्स लिखेंगे। Now when it comes to W reverse, देखो यहाँ पे हमने स्टेट चेंज किया तो यहाँ पे Q1 आएगा, राइट। अब जब W रिवर्स शुरू होगा, मतलब जब ये एरो इधर होगा, या तो ये जो है मतलब W रिवर्स का पहला एलिमेंट, या तो ये A हो सकता है या तो ये B हो सकता है। तो इसीलिए या तो ये A हो सकता है या तो ये B हो सकता है। अगर ये A है तो यहाँ का जो स्टैक टॉप है वो X होगा। देखो अभी कैसे मैं तुम लोग को करके बताता हूँ। बी ए ए मतलब push Y push X push X, right, ये एरो यहाँ पे होगा और C हो गया मतलब नॉप। अब C के बाद ये एरो यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे स्टैक टॉप क्या है, स्टैक टॉप X है ना यार। तो इसीलिए अगर ये जो पहला एलिमेंट है W रिवर्स का वो अगर A है तो स्टैक टॉप X होगा, और अगर यहाँ का पहला एलिमेंट B है तो स्टैक टॉप Y होगा। सिंपल एज दैट, ओके। अब अगर दोनों मतलब दोनों कंडीशंस में हमें क्या करना है, दोनों कंडीशंस में हमें पॉप ही करना है, ओके। और यहाँ पे जो लाइक जो कंडीशन था वो भी सच ही है, stack top X stack top Y, like stack top in the case of A X और stack top in the case of B Y. तो दोनों केस में हमें पॉप ही करना है, ओके। तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे Q1 पॉप और Q1 पॉप, तो दोनों केस में पॉप हो गया। तो अभी इन दो कमांड्स के मदद से ये एरो घूम के वापस नीचे आएगा, पॉप करते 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 वापस आर पे आएगा। तो अभी आर का जो सिचुएशन है, मतलब जो कमांड्स फॉर फाइनल स्टेट, वो कमांड्स हम लिखेंगे। तो अभी देखो फाइनल स्टेट का कमांड हम कैसे लिखते हैं, Q1 स्टेट, उसके बाद एप्सिलॉन। एप्सिलॉन का मतलब क्या होता है, एप्सिलॉन का मतलब क्या होता है, एप्सिलॉन का मतलब देखो फाइनल स्टेट को सबसे पहले डिफाइन करेंगे। फाइनल स्टेट का मतलब क्या, ये सब हो गया है और हमारा जो एरो है अब यहाँ पे आखिरी में है, पूरा का पूरा इनपुट टेप खत्म हो चुका है, कुछ बचा ही नहीं है, तो उसको हम एप्सिलॉन लिखते हैं। और क्योंकि ये फाइनल स्टेट है इसलिए हम ऑब्वियसली ये जो एरो है वो घूम के आर के पास आया होगा, तो इसलिए आर का जो स्टैक टॉप है वो आर होगा, सिंपल एज दैट। तो अगर ये है तो ये एक्सेप्ट स्टेट है, मतलब फाइनल स्टेट है, तो इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, क्यू एफ, यस, और आगे आर, ये हो गया। अब तुम्हारे मन में या तुम में से जितने भी टैलेंटेड लोग होंगे उनके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि यार ये सब तो ठीक है, बट तब क्या होगा जब हम हमारे टेप के अंदर कोई एलिमेंट ही नहीं देंगे। मतलब यहाँ पे डब्ल्यू सी डब्ल्यू रिवर्स है, बट अगर डब्ल्यू में अगर हमने कोई एलिमेंट ही नहीं दिया तो ये सब पूरा का पूरा चक्कर ही फेल हो जाएगा। तो उस केस में हम और एक कमांड लिखेंगे और वो कमांड ऐसा होगा।
Q zero ये एक कमांड है, लाइक यू कैन से एक दूसरे पार्टीशन का कमांड। इसका मतलब इस कमांड का और इन सब चीजों का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। ये उस लाइक पेपर में अगर तुम लिख रहे हो तो यहाँ पे लिखो स्पेशल कमांड ऐसा कुछ। तो Q0 और यहाँ पे आएगा C। अगर हमने W में कुछ दिया ही नहीं है तो C तो रहता है ना यार। अगर ये है ही नहीं, ये भी तो ये भी नहीं होगा। अगर W नहीं है तो W रिवर्स भी नहीं होगा, राइट। बट C तो होगा ना यार बीच में, तो इसीलिए C यहाँ पे होगा। ओके, तो ये जो एरो है वो C को ही दिखाएगा, पॉइंट आउट करेगा उस केस में। And what would be the stack top उस केस में? उस केस में stack top would be R। तो यही हमारा फाइनल स्टेट होगा ना, क्योंकि कहीं जाने का स्कोप ही नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पे हम लिखेंगे क्यू एफ आर। तो बेसिकली ये पूरा का पूरा हमारा कमांड सेट है। अब इस कमांड सेट के अनुसार हम डायग्राम बनाएंगे। जितने भी स्टेट्स है सारे के सारे स्टेट्स यहाँ पे उतार दो। Q0, Q1 और QF। यस, ठीक है। अब देखो कैसे मैं लिख रहा हूं। Q0 to Q0, it's a self transition. Q0 to Q0, AR XR, AR XR, Q0 to Q0, BR YR, BR YR, Q0 to Q0, AX XX, AX XX, Q0 to Q0, AY XY, AY XY, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, AY XY, right. Q0 to Q0, BX YX, BX YX, ये हो गया BX YX, BY Q0 to Q0, BY YY, BY YY, ये। उसके बाद Q0 to Q1, Q0 to Q1, what the hell is Q0 to Q1? That is CX and X. Yes, CX X. उसके बाद Q0 to Q1, Q0 to Q1, CY Y, CY K C Y Y. Okay, next Q1 to Q1, it's a self transition. Q1 to Q1, what is Q1 to Q1? That is AX or epsilon. AX epsilon. Q1 to Q1, that is BY epsilon, that is BY epsilon. Next, Q1 to QF, Q1 to QF, what is Q1 to QF? That is epsilon R and R, epsilon R R. उसके बाद Q1 to QF हो गया, और Q0 to QF, Q0 to QF, what that is Q0 to QF, that is CR and R. ये हो गया तुम्हारा डायग्राम रेडी। अब ये जितनी भी सारी की सारी चीज़ें हमने लिखी है, हमें चेक करने की ज़रूरत है कि ये सारी की सारी चीज़ें सही है या नहीं, तो उसके लिए हम आखिरी में एक एग्जाम्पल लिखेंगे। देखो Q0, एक एग्जाम्पल ले लो, like B A C A A B, okay, और आखिरी में आर। अब जो भी हमने यहाँ पे कमांड्स बनाए हैं या रूल्स बनाए हैं वो बस इसके अंदर हमें डालने हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे Q0 for every B हमने क्या बोला था, when it comes to W, for every B push Y हमने बोला था, राइट। तो A A C A A B, B चला जाएगा और यहाँ पे पुश वाई हो जाएगा, ओके। उसके बाद Q0 ए चला जाएगा और ए का क्या था, push X, right, X, okay. Q0 ये ए चला जाएगा और ए का हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे सी आया है, सी के लिए क्या था, सी के लिए कुछ करना ही नहीं है, मतलब बेसिकली बस स्टेट चेंज करना है और बाकी कुछ नहीं करना है। तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे Q1 क्योंकि हमने स्टेट चेंज किया है, और ए ए बी, और यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे, राइट। इसके बाद Q1 ए के लिए अब यहाँ पे Q रिवर्स चालू हो गया है, सॉरी W रिवर्स चालू हो गया है। A के लिए पॉप X, राइट, तो ए बी हमने X पॉप किया, बचा X Y और R। Next Q1 B, अब A का क्या था, पॉप X, तो वाई आर, और Q1 B चला जाएगा तो यहाँ पे बचा एप्सिलॉन, मतलब कुछ भी नहीं, और ये Y भी पॉप हो जाएगा तो R बचेगा। Q1 एप्सिलॉन R क्या है, देखो Q1 एप्सिलॉन R का मतलब final state which is QFR, मतलब एक्सेप्ट हो चुका है हमारा एक्सेप्ट। तो इसका मतलब ये जो पूरा का पूरा प्रॉब्लम है ये सच है।